Welcome back to botany class students. हम पॉलीसाइफोनिया पढ़ रहे थे। पिछले वीडियो में हमने इसका अकरेंस और स्ट्रक्चर के बारे में आपको जानकारी दी थी। इस वीडियो में हम इसके रिप्रोडक्शन के बारे में जानकारी देंगे और स्पेशली एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में पूरा प्रोसेस जानेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं रिप्रोडक्शन यहाँ पर कितने प्रकार का होता है और कैसे होता है। तो पॉलीसाइफोनिया का जो रिप्रोडक्शन है वो एसेक्सुअली भी हो सकता है और सेक्सुअली भी होता है। एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों प्रकार का रिप्रोडक्शन क्योंकि यहाँ पर होता है, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करते हैं तो वह ऊगैमस टाइप का होता है। और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो टेट्रास्पोरोफाइट में या कहना चाहिए कि टेट्रास्पोर्स के द्वारा होता है। तो हम सबसे पहले ये देखना चाहेंगे कि पॉलीसाइफोनिया जो प्लांट जो है, पॉलीसाइफोनिया जो जनरा है, इसमें लाइफ साइकिल की अगर हम बात करते हैं तो तीन प्रकार के प्लांट्स रिकॉग्नाइज़ किए गए हैं, तीन प्रकार के प्लांट्स देखे गए हैं। सबसे पहला प्लांट इसमें होता है टेट्रास्पोरोफाइट जो कि डिप्लॉइड होता है। दूसरा प्लांट होता है गैमीटोफाइट जो कि हैप्लॉइड होता है। और तीसरा प्लांट होता है कार्पोस्पोरोफाइट जो कि फिर से डिप्लॉइड प्लांट होता है। तो सबसे पहले हम ये क्या होते हैं, टेट्रास्पोरोफाइट क्या है, कार्पोस्पोरोफाइट क्या है या गैमेटोफाइट क्या है, इसके बारे में जानकारी देंगे और फिर उसके बाद हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले डिप्लॉइड टेट्रास्पोरोफाइट क्या है इसके बारे में देखते हैं। तो टेट्रास्पोरोफाइट जो है वह डेवलप होता है एक तरीके से कार्पोस्पोर से, जो कि एक डिप्लॉइड स्पोर है। और ये जो डिप्लॉइड स्पोर है कार्पोस्पोर, जब ये जर्मिनेट करता है तो एक इंडिपेंडेंट प्लांट बनाता है और वो जो इंडिपेंडेंट प्लांट है वह भी डिप्लॉइड ही होगा क्योंकि कार्पोस्पोर डिप्लॉइड स्ट्रक्चर है। तो जो इंडिपेंडेंट प्लांट इस कार्पोस्पोर के जर्मिनेशन से फॉर्म हुआ है ये टेट्रास्पोर कहलाता है। और वो जो टेट्रास्पोर है उसमें टेट्रास्पोरेंजियाज बनते हैं और टेट्रास्पोरेंजिया जो है उसमें मियोसिस का प्रोसेस होता है और उस मियोसिस के प्रोसेस से चार हैप्लॉइड टेट्रास्पोर्स जनरेट होते हैं। ये देखिए, अगर आप चित्र में देखेंगे तो ये पॉलीसाइफोनिया का स्ट्रक्चर है जिसमें कि आपको ये टेट्रास्पोर दिखाई दे रहे हैं। आप देखें ध्यान से तो आपको तीन स्पोर, ये मार्किंग आपको ये रिज शेप मार्किंग दिखाई दे रही है, तो ये तीन स्पोर आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, चौथा पीछे की तरफ होगा। तो इस तरीके का जो अरेंजमेंट होता है इसको हम कहते हैं टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट। ये डिवीजन हुआ तो ये चार मियोसिस हुआ तो ये चार स्पोर इस तरीके से यहाँ बने और ये अरेंजमेंट आपको इस प्रकार से दिखाई देता है। तो ये तो होता है हमने पहले प्लांट के बारे में जो आपको जानकारी दी टेट्रास्पोरोफाइट के बारे में, जिसमें कि टेट्रास्पोरोफाइट एक डिप्लॉइड प्लांट है। यह कार्पोस्पोर से बना है जो कि डिप्लॉइड स्पोर होता है और टेट्रास्पोरोफाइट जब बन जाता है तो टेट्रास्पोरोफाइट में टेट्रास्पोरेंजिया बनता है। टेट्रास्पोरेंजिया जो है, स्पोरेंजिया वर्ड आ रहा है, इसका मतलब एंजिया वर्ड मतलब स्पोर बन रहा है। टेट्रास्पोरेंजिया मतलब टेट्रास्पोर जिसमें बने वो वेसल टेट्रास्पोरेंजिया कहलाएगा। और क्योंकि इसमें मियोसिस हो रहा है इसलिए इसमें जो स्पोर बनेंगे वो हैप्लॉइड होंगे और चार टेट्रास्पोर्स जो है हैप्लॉइड टेट्रास्पोर्स यहाँ फॉर्म हो जाते हैं। दूसरा प्लांट जो हमने देखा वह है गैमिटोफाइट प्लांट। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि टेट्रास्पोर बन गए हैं और वो हैप्लॉइड हैं, तो जब वो जर्मिनेट करेंगे तो वो भी इंडिपेंडेंट प्लांट देंगे और वो जो प्लांट देंगे वो हैप्लॉइड होंगे। क्यों? क्योंकि टेट्रास्पोर हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है। दूसरी बात ये आती है कि ये इसमें ज़्यादातर जो स्पीशीज़ होती हैं पॉलीसाइफोनिया में वो हेट्रोथैलिक होती है। हेट्रोथैलिक से मतलब है कि जिसमें मेल और फीमेल प्लांट जो हैं वो अलग अलग पाए जाते हैं। तो जो स्पर्मेटेंजिया है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, वह एक प्लांट पे लगा हुआ होता है और जो कार्पोगोनिया है जो कि फीमेल सेक्स ऑर्गन है वह किसी दूसरे प्लांट पे लगा होता है। तो हेट्रो मतलब मैनी से होता है या एक से अधिक, होमो मतलब सेम, हेट्रो मतलब अलग अलग। तो हेट्रोथैलिक से मतलब है कि मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स जब अलग अलग प्लांट पे या अलग अलग थैलस पे पाए जाएं तो वो प्लांट हेट्रोथैलिक कहलाते हैं। और गैमेटोफिटिक हैं क्यों? क्योंकि हैप्लॉइड टेट्रास्पोर से जनरेट हुए तो हैप्लॉइड प्लांट्स ही ये जनरेट होंगे यहाँ पर। अब तीसरा आता है आपका डिप्लॉइड कार्पोस्पोरोफाइट। डिप्लॉइड कार्पोस्पोरोफाइट जो है यह डिप्लॉइड है और कैसे बना ये? ये एक्चुअली जो गैमेटोफिटिक प्लांट्स हैं, मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स जिनसे जिन पे बने हैं, तो जो कार्पोगोनिया जो स्ट्रक्चर है, जो फीमेल सेक्स ऑर्गन है, क्योंकि आपको पता है कि ऊगैमस, मैंने आपको बताया कि यहाँ पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऊगैमस टाइप का है, तो जो फीमेल मेल गैमेट जो है वह स्पर्मेशिया है, वह नॉन फ्लैजिलेटेड होता है। ये यहाँ कैरेक्टरिस्टिक है इसका कि यहाँ फ्लैजिला नहीं पाया जाता है उस स्पर्मेशिया पे, और वो स्पर्मेशियम फीमेल गैमेट के पास आता है और फ्यूज़ करता है, जाइगॉट बनाता है। तो डिप्लॉइड स्ट्रक्चर उसने बना लिया और वो गैमेटोफिटिक प्लांट पे ही बनता है। तो जो ये नया प्लांट जो बन रहा है, जो डिप्लॉइड कार्पोस्पोरोफाइट है, ये जाइगॉट से इस गैमेटोफिटिक प्लांट पे ही फॉर्म होता है। तो इसलिए जो प्लांट जाइगॉट से जो नया प्लांट बनेगा वह डिप्लॉइड ही स्ट्रक्चर होगा और वह डिप्लॉइड स्ट्रक्चर होगा, इसलिए हम उसको कार्पोस्पोरोफाइट कहते हैं। तो इस प्रकार से ये तीन प्रकार के प्लांट्स जो आपको बताए मैंने, टेट्रास्पोरोफाइट, गैमेटोफाइट और कार्पोस्पोरोफाइट, जिनमें से दो डिप्लॉइड प्लांट हैं, टेट्रास्पोरोफाइट और कार्पोस्पोरोफाइट, और हेप्लॉइड कौन है, गैमेटोफाइट। तो ये तीन प्रकार के प्लांट आपको इसकी लाइफ साइकिल जब हम पढ़ेंगे तब भी डिस्कस करेंगे, वो देखेंगे आप। और आप इसमें देखेंगे कि जो कार्पोस्पोरोफाइट जो डेवलप हुआ, यहाँ पर कार्पोस्पोरोफाइट से मतलब है कि जो जाइगॉट यहाँ पर डेवलप हुआ वो जाइगॉट से नया प्लांट बन गया डायरेक्टली, तो वो डायरेक्टली जो प्लांट बना वो कार्पोस्पोरोफाइट है। और इस कार्पोस्पोरोफाइट में फिर लेटर ऑन कार्पोस्पोर्स फॉर्म हुए जो कि माइटोसिस के द्वारा ही हुए, तो इसलिए वह भी डिप्लॉइड ही होंगे। और क्योंकि हमने शुरुआत में आपको बताया था कि जो टेट्रास्पोरोफाइट है वो कहाँ से बने, कार्पोस्पोर से बने, और क्योंकि कार्पोस्पोर डिप्लॉइड है तो उनके जर्मिनेशन से जो प्लांट बनेगा वह भी डिप्लॉइड ही प्लांट होगा, लेकिन उसका नाम होगा टेट्रास्पोरोफाइट। तो इस प्रकार से ये तीन प्रकार के अलग अलग प्लांट्स आपको लाइफ साइकिल में देखने को मिलेंगे। अब हम आते हैं, हमने टाइप ऑफ प्लांट कौन-कौन से हैं लाइफ साइकिल में वो पढ़ लिया। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे, लेकिन मैंने आपको यहाँ पर थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन ये दे दिया कि वह ऊगैमस टाइप का होता है। तो अब हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करते हैं। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है यहाँ पर टेट्रास्पोर्स के द्वारा होता है, और टेट्रास्पोर जो है वह एक हैप्लॉइड नॉन मोटाइल स्पोर है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था पिछली स्लाइड में भी कि कार्पोस्पोर जो है वो डिप्लॉइड स्पोर था जो कि कार्पोस्पोरोफाइट में बना था, वो जब जर्मिनेट करता है तो डिप्लॉइड टेट्रास्पोरोफिटिक प्लांट दे देता है। अब चूंकि ये प्लांट इंडिपेंडेंट भी है, पॉलीसाइफनस है, और इसमें कुछ पेरीसेंट्रल सेल्स आपको दिखाई देंगे, रीजन में सेंट्रल सेल भी आपको दिखाई देंगे। तो आप देखेंगे कि जो पेरीसेंट्रल सेल्स हैं उन्हीं में से जो एपिकल रीजन के पास में जो पेरीसेंट्रल सेल हैं वो कुछ सेल्स जो हैं वो टेट्रास्पोरेंजिया बना देते हैं। और टेट्रास्पोरेंजिया बनने के बाद जो टेट्रास्पोरेंजियम का जो न्यूक्लियस है वह मियोसिस करता है, और मियोसिस करने से वह चार टेट्रास्पोर्स दे देता है जो कि टेट्राहेड्रली अरेंज्ड होते हैं। और क्योंकि मियोसिस का प्रोसेस हो गया इसलिए वह स्पोर्स जो हैं वह हैप्लॉइड होते हैं। अब अगर हम फिगर में देखना चाहें तो ये चित्र में आप देख सकते हैं कि टेट्रास्पोर्स हैं जो कि टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट में अरेंज्ड हैं यहाँ पर। और डेवलपमेंट कैसे होता है टेट्रास्पोरेंजिया में टेट्रास्पोर का वो मैं अभी आपको बताऊंगी, लेकिन इस फिगर में अगर आप देखते हैं तो इस फिगर में आप देखेंगे ये आपका सेंट्रल सेल है, ये आपका पेरीसेंट्रल सेल है। इस तरफ के पेरीसेंट्रल सेल में डिवीजन हुआ और डिवीजन होने से टेट्रास्पोरेंजियम भी बना और बाहर में आउटर सेल्स भी बने।
तो डेवलपमेंट की अगर हम बात करते हैं तो टेट्रास्पोर सबसे पहले टेट्रास्पोरेंजिया में जनरेट होते हैं या बनते हैं, डेवलप होते हैं। अब किस प्रकार से डेवलप होते हैं ये देखते हैं कि जो पेरीसेंट्रल सेल्स हैं, single pericentral cells of each tier towards the apical region, apical region की तरफ में जो पेरीसेंट्रल सेल्स हैं एक तरफ के, वो फंक्शन करते हैं एज टेट्रास्पोरेंजियल इनिशियल। और ये इनिशियल जो हैं वो स्मॉलर होते हैं एक तरीके से और दूसरे टेट्रा सेंट्रल सेल से, और इनिशियल सेल्स डिवाइड करते हैं इनर और आउटर सेल में। देखिए जैसे आप इसमें देख रहे हैं, यहाँ पर ये सेंट्रल सेल है, ये पेरीसेंट्रल सेल है, तो इधर भी पेरीसेंट्रल सेल होता है, लेकिन वो पेरीसेंट्रल सेल के अंदर वर्टिकल डिवीजन हो गया। वर्टिकल मतलब ऐसे लंबाई में डिवीजन हो गया है। अगर ये सेल माने तो ये लंबाई में ऐसे डिवीजन हो गया, तो बाहर आउटर सेल बनता है, अंदर इनर सेल बनता है। फर्स्ट डिवीजन ये है, ये लेटर स्टेज आपको यहाँ पर दिखा रखा है जिसमें आउटर सेल तो दिखा रखा है, लेकिन फिर आपको टेट्रास्पोरेंजियम दिखा रखा है या स्टॉक सेल दिखा रखा है। ये बनेगा, लेकिन सबसे पहले ये आउटर सेल और इनर सेल फॉर्म करता है। कौन? पेरीसेंट्रल सेल। अब आते हैं हम कि इनर सेल जो है वो डायरेक्टली फंक्शन करता है एज स्पोरेंजियल मदर सेल, और आउटर सेल जो है फर्दर डिवाइड करता है और फॉर्म करता है two two more cover cells. तो अगर हम ये माने कि ये आपके चित्र में यहाँ पर दो सेल हैं, ये आउटर सेल है, ये आउटर है और ये इनर है, तो इसमें तो हम कहेंगे आउटर और इनर, तो आउटर सेल में तो हम कहेंगे कि अगर और फर्दर डिवीजन होते हैं तो it forms cover cell, ये कवर सेल बनाता है। लेकिन जो इनर सेल है वो एक्ट करता है, फंक्शन करता है directly as sporangial mother cell. अब जो स्पोरेंजियल मदर सेल है वो वापस से कैसे डिवाइड करता है? ट्रांसवर्सली, मतलब इस तरीके से डिवाइड करेगा हॉरिजॉन्टली, और वो क्या बना देगा? ऊपर तो बनाएगा टेट्रास्पोरेंजियल सेल और नीचे बनाएगा वह स्टॉक सेल, जो कि आपको यहाँ चित्र में दिखाई दे रहा है। ये देखिए आप, इसमें आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये स्पोरेंजियम, टेट्रास्पोरेंजियम जो लिखा है, और ये स्टॉक सेल। तो ये क्योंकि ट्रांसवर्स डिवीजन हो गया, तो स्पोरेंजियल मदर सेल का ट्रांसवर्स डिवीजन हुआ, तो उससे दो सेल बने और दो सेल में नीचे वाला स्टॉक सेल, ऊपर वाला आपको स्पोरेंजियल सेल मिल गया। तो अब ये जो टेट्रास्पोरेंजियल सेल मिला है वो और बड़ा होगा, एनलार्ज होगा और एक्ट करेगा एज टेट्रास्पोरेंजियम। अब क्योंकि टेट्रास्पोरेंजियम बन गया है तो अब इसमें जो न्यूक्लियस है वह डिप्लॉइड स्ट्रक्चर है। उस डिप्लॉइड न्यूक्लियस का मियोसिस होगा। मियोसिस होने से चार टेट्रास्पोर्स यहाँ फॉर्म हो जाएंगे, या उसे हम मियोस्पोर्स भी कहते हैं क्योंकि मियोसिस के बाद बना है। और ये टेट्रास्पोर्स जो हैं टेट्राहेड्रली अरेंज्ड होते हैं, हमने पिछला स्लाइड में चित्र में देखा था, स्पोरेंजियम में अरेंज्ड होते हैं टेट्रास्पोरेंजियम में।
अब जब टेट्रास्पोर्स मेच्योर होते हैं तो रप्चर हो जाती है टेट्रास्पोरेंजियम की वॉल और फट के वो बाहर निकल जाते हैं, जर्मिनेट करते हैं। और जैसा कि मैंने आपको तीन प्रकार के प्लांट बताए थे, तो क्योंकि बहुत सारी स्पीसीज यहाँ पर पॉलीसाइफोनिया में हेट्रोथैलिक होती हैं, तो दो टेट्रास्पोर्स जो हैं वह मेल गैमेटोफाइट बना देंगे और दो जो हैं वह फीमेल गैमेटोफिटिक प्लांट बना देंगे। तो क्योंकि टेट्रास्पोर हैप्लॉइड है तो जो बनने वाला प्लांट है वह भी हैप्लॉइड ही होगा, मेल प्लांट अलग होगा और फीमेल प्लांट अलग होगा। तो इस प्रकार से एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोसेस हमने इसमें देखा जो कि टेट्रास्पोर्स के द्वारा होता है और टेट्रास्पोर्स जो हैं वह हैप्लॉइड होते हैं और चूंकि ये हैप्लॉइड होते हैं इसलिए ये गैमेटोफिटिक प्लांट का जनरेशन करते हैं, बनाते हैं उसे, और वो गैमेटोफिटिक प्लांट जो है मेल और फीमेल गैमेटोफाइट बन जाते हैं। Thank you so much. आशा करती हूँ आपको ये समझ में आया होगा। आप इसको किताब से भी पढ़िए, अलग अलग जो प्लांट हैं लाइफ साइकिल में वो आप बुक से पढ़िए, नहीं आपको समझ में आता है तो आप मुझसे पूछ भी सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करिए, इससे लाभान्वित होइए। बाकी पुराने वीडियोस भी आप देखिए, कुछ भी डाउट होता है आप पूछ सकते हैं। Thank you so much.